उपविस्त कोण आसन दंड आसन में बैट जाएं टांगों को जितना हो सके उतना फैलाएं एक बार में एक टांग फैलाएं टांगों को खीचके रखे और पंजे उपर की ओर रखें घुटनों को मत जुकाएं, सीधे बैटें पंजों को पकड़ कर आगे को जुकें अगर आप अपना माता या तोड़ी जमीन पर लगा सकें तो लगाएं साधारन रूप से सांस ले, यह है उपविस्त कोण आसन इसी मुद्रा में 20 से लेकर 40 सेकंड्स तक रहें इस आसन से घुटने की पीछे की मान स्पेशियों को लचीलापन मिलता है धीरे से उपर आएं, धड़ को बाएं और मोडे बाएं पैर को दोनों हातों से पकड़े अगर अपने सेर या तोड़ी को बाएं घुटने पर टिका सकें तो टिकाएं धीरे से उपर आएं, दाएं तरफ मुडे और मुद्रा को दोहराएं इसे मुद्रा में 20 से लेकर 40 सेकंड्स तक रहें यह हैं उपविस्त कोण आसन दो अब दंड आसन में आजाएं रोज अभ्यास से पेंडू में रक्त चाप अच्छा रहता है अब आसन दो आसन दोड़े